हेलो welcome friends. तो दोस्तों I think आप सभी Lalit Narayan Mithila university Darbhanga part two English honours के स्टूडेंट्स होंगे। दोस्तों सेशन 2020 से 2023 के लिए पेपर थर्ड का Official Syllabus क्या रहने वाला है, इसके ऊपर आज की इस वीडियोस में हम बात करेंगे। दोस्तों हम बार-बार सिलेबस के ऊपर इसलिए जोर दे रहे हैं क्योंकि LNMU में जो सिलेबस बोर्ड की तरफ से जारी किया गया है और एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन भी पूछा जाता है ना, एग्जैक्टली उसी सिलेबस से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसीलिए जब आप लोग सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ोगे तो आप बहुत कम समय में अच्छा मार्क्स ला सकते हो, क्योंकि सिलेबस के अकॉर्डिंग जब आप पढ़ोगे तो आप सेलेक्टेड चीज़ों को पढ़ोगे, ना कि, अ, अनरिलेवेंट चीज़ को पढ़ोगे। तो इसीलिए आप लोग सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ना। और यहाँ पे जो मैं आप लोगों के बीच सिलेबस डिस्कस करने जा रहा हूँ, ये LNMU का ऑफिशियल अपडेटेड सिलेबस है। इसी के अकॉर्डिंग आप लोग अपना प्रिपरेशन करना, कम समय में अच्छा मार्क्स ला लोगे, ये मैं आपको बार-बार कह रहा हूँ। तो चलिए सिलेबस क्या है इसको हम डिटेल में जानते हैं। दोस्तों आप सभी को पता ही होगा पार्ट टू में दो पेपर होते हैं, एक पेपर थर्ड और एक पेपर फोर। तो आज की इस वीडियोस में केवल और केवल मैं पेपर थर्ड को डिस्कस करूंगा, नेक्स्ट वीडियोस में पेपर फोर को कवर कराएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आपको पता ही होगा पेपर थर्ड जो है ना वो हंड्रेड मार्क्स का होता है, और अगर Official Syllabus की बात करें तो पेपर थर्ड के लिए केवल और केवल आपको चार टॉपिक ही पढ़ना होगा, और ये चारों टॉपिक प्ले है, यानी ड्रामा का एक पार्ट है। और जो चार टॉपिक है वो टॉपिक कुछ इस प्रकार से है। पहला टॉपिक है मैकबेथ, और ये मैकबेथ जो है ये विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया है। दूसरा जो आपका टॉपिक है वो है ट्वेल्थ नाइट्स, और ये भी विलियम शेक्सपियर के द्वारा ही लिखा गया है। तीसरा जो दोस्तों आपका टॉपिक है ये है एडवर्ड सेकेंड, और ये क्रिस्टोफर मार्लो के द्वारा लिखा गया है। दोस्तों लास्ट और चौथा जो आपका टॉपिक है ये है सी स्टूप्स टू कंकर, और ये ओलिवर गोल्डस्मिथ के द्वारा लिखा गया है। दोस्तों ये जो चार टॉपिक है इसी चारों टॉपिक से एक एक करके लॉन्ग प्रश्न पूछे जाएंगे, और वो लॉन्ग प्रश्न जो होगा ना वो सत्रह मार्क्स का होगा, यानी चार टॉपिक से सत्रह सत्रह मार्क्स करके पूछे जाएंगे, यानी अड़सठ मार्क्स का केवल और केवल लॉन्ग प्रश्न हो जाएगा। और इसी चारों टॉपिक से एक एक करके एक्सप्लेन करने वाला भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, और वो आठ आठ मार्क्स करके होंगे, यानी चार सेक्शन से एक्सप्लेन करने वाला क्वेश्चन जो होगा वो आठ आठ मार्क्स करके होंगे तो बत्तीस मार्क्स ये भी हो जाएगा, यानी अड़सठ और बत्तीस हंड्रेड मार्क्स हो गया। चलिए एक बार और मैं आपको बता देता हूँ, ऊपर जो आप चार टॉपिक देखे हो, Macbeth, Twelfth Nights, Edward Second और सी स्टूप्स टू कंकर, इन्हीं चारों टॉपिक से एक एक एक्सप्लेन करने वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा और वो चारों प्रश्न आठ आठ मार्क्स करके होंगे, यानी आठ चौक बत्तीस मार्क्स आपका एक्सप्लेन वाला क्वेश्चन कवर करेगा। सेम इन्हीं चारों टॉपिक से एक एक करके लॉन्ग प्रश्न पूछे जाएंगे और वो सत्रह मार्क्स के होंगे, यानी सत्रह चौके अड़सठ मार्क्स आपका लॉन्ग प्रश्न भी होगा, यानी अड़सठ और बत्तीस हंड्रेड मार्क्स आपका ये हो गया। तो ये तो हो गया दोस्तों सिलेबस। चलिए मैं आपको 2021 के क्वेश्चन पेपर को, अ, दिखलाते हैं, इनसे आपको आइडिया आएगा कि सिलेबस से क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जाता है। और ये रिसेंटली एग्जाम हुआ है 2021 का, यही का पेपर है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, पहला प्रश्न जो आएगा ना, पहला प्रश्न में चार एक्सप्लेन करने वाला क्वेश्चन होगा, ए बी सी डी इस प्रकार के चार प्रश्न होंगे। हर प्रश्न में एक अथवा करके ऑप्शन होंगे और यानी कि आपके पास टोटल चार प्रश्न का जवाब देना होगा और वो आठ आठ मार्क्स करके होंगे, यानी बत्तीस मार्क्स का एक्सप्लेन करने वाला क्वेश्चन होगा पहला क्वेश्चन। और जैसे ए दिया हुआ है और इसी ए में और करके भी दिया होगा, तो या तो आप ऊपर वाले का आंसर दीजिए या फिर और वाले का आंसर दीजिए, कोई एक का आंसर दीजिए। सेम यही पैटर्न आपको बी में भी फॉलो करना होगा, या तो आप ऊपर वाले का आंसर दीजिए या फिर इसी में जो और करके दिया गया है उसका आंसर दीजिए, दो में से कोई एक का दीजिए। ये आपके पास समझिए एक अब बेनिफिट है, दो में से एक को चूज करना होगा। सेम यही पैटर्न सी और डी वाले में भी है। तो ये होगा आपका एक्सप्लेन करने वाला क्वेश्चन। अब मैं आपको दिखलाता हूँ लॉन्ग प्रश्न। लॉन्ग प्रश्न आप लोग देख रहे होंगे, जैसे देखिए ये मैकबेथ से लिया गया है, तो अथवा करके जो दिया गया है ये भी मैकबेथ से ही है, या तो आप ऊपर वाले का दीजिए या फिर इस नीचे वाले और वाला का दीजिए। सेम यही पैटर्न ट्वेल्थ नाइट्स में भी होगा, एक प्रश्न यहाँ पे होगा और, और करके इसी टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन होगा। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे आप लोग देखिएगा, और यहाँ पे जो प्रश्न पूछे जाएंगे लॉन्ग प्रश्न में दो जो होगा, तो उस दो में क्या होगा, तो ऊपर वाला जो प्रश्न होगा ना उस टॉपिक से संबंधित, जैसे प्लॉट कंस्ट्रक्शन हो गया, टाइटल हो गया, थीम हो गया, तो इस प्रकार से प्रश्न पूछे जाएंगे। और इसी सब में जो और करके नेक्स्ट सवाल पूछा जाता है ना, वो कैरेक्टर से रिलेटेड होता है। जैसे देखिए ये ट्वेल्थ नाइट्स का टॉपिक से रिलेटेड हो गया, और यहाँ पे देखिए बायोला और ओलिविया का कैरेक्टर पूछ रहा है। सेम यही पैटर्न आप लोग देखिए एडवर्ड सेकंड में, यहाँ पे एडवर्ड सेकंड का थीम पूछ रहा है, लेकिन अथवा करके जो पूछ रहा है ना ये एडवर्ड सेकंड का कैरेक्टर पूछ रहा है। तो ये चीज़ आप लोग समझ गए होंगे कि ऊपर वाला जो क्वेश्चन आता है ना उस टॉपिक से रिलेटेड होता है, और नीचे वाला जो होता है ना ये कैरेक्टर से होता है। ये सी स्टूप्स टू कंकर का क्वेश्चन हो गया, और टॉनी लम्किन हो गया, ये सी स्टूप्स टू कंकर का ही एक कैरेक्टर है।
तो ये हो गया दोस्तों आपका पेपर थर्ड का क्वेश्चन पेपर जो 2021 में पूछा गया है। और एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पे दोस्तों बता दूँ, हर सेशन के लिए मैं ऑनलाइन बैच लाता हूँ और अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं तो नंबर जो स्क्रीन पे शो हो रहा है सत्तर अड़तालीस बिरानवे सतासी छियालीस, इस पे व्हाट्सअप करके हमको इन्फॉर्मेशन दीजिएगा। मैं आपको इस बैच को कैसे ज्वाइन करें इसका प्रोसेस बता दूंगा। आपको कुछ फ़ी पेमेंट करना होगा, बहुत साधारण सा फ़ी होता है, कोई भी पे कर सकता है। और पे करने के बाद आपको मैं एक व्हाट्सअप ग्रुप में ऐड करूंगा और वहाँ पे मैं आपको सजेशन देता रहूँगा, जितने भी नोट होंगे वो सारा सेंड किया करूँगा। बहुत सारा कंटेंट होता है, जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हो गया, पेपर थर्ड और पेपर फोर का आपका पीडीएफ होगा और उस पीडीएफ में उसी प्रश्न को हम शामिल करेंगे जो 2022 के एग्जाम में पूछे जाएंगे, जो आपके सेशन 2020 से 23 के लिए यूजफुल होगा। उसी सेलेक्टेड क्वेश्चन का ही पीडीएफ बनाएंगे, सिलेबस का भी एक पीडीएफ देंगे, साथ ही साथ 2016 से लेकर के 2021 तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उन तमाम प्रश्नों का कलेक्शन करके भी एक पीडीएफ बनाएंगे। और मेन फोकस जो होगा हमारा वो होगा एक्सप्लेन करने वाले क्वेश्चन के ऊपर, क्योंकि पेपर थर्ड और पेपर फोर इस दोनों में बत्तीस बत्तीस मार्क्स करके एक्सप्लेन करने वाले प्रश्न पूछे जाते हैं। तो मेरा मेन फोकस एक्सप्लेन करने वाले पे भी होगा। तो इस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हो। इस बैच को ज्वाइन करने के बाद आपको ऑफलाइन बैच का ज़रूरत नहीं पड़ेगा और न ही आपको किसी भी प्रकार का मार्केट में जो गेस पेपर अवेलेबल होते हैं उनको लेने का ज़रूरत होगा। तो आप ज्वाइन कर सकते हो। बस स्क्रीन पे जो नंबर शो हो रहा है इस पर आप मुझे एक व्हाट्सअप के माध्यम से इन्फॉर्मेशन दीजिएगा, मैं आपको इसका प्रोसेस बता दूंगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।